Hello everyone, welcome back to my channel delicious food. आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम बनाएंगे pav bhaji, जो बहुत ही मज़ेदार होता है। pav bhaji सबको पसंद आता है, लेकिन बनाना बहुत मुश्किल लगता है। मैं बहुत ही आसान रेसिपी pav bhaji की आपके लिए लाई हूँ। देखिए, ये देखने में कितना मज़ेदार लग रहा है ना। तो चलिए झटपट से pav bhaji बनाते हैं। सबसे पहले कुकर में एक टेबल स्पून Butter डालेंगे, Oil डालेंगे। जब ये गर्म हो जाएगा तब इसमें एक बड़ा प्याज चॉप किया हुआ डालेंगे और इसे अच्छे से चला देंगे। जब प्याज का कलर चेंज होने लगेगा तब हम इसमें एक बड़ा टमाटर चॉप करके डालेंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून हल्दी डालेंगे, एक टीस्पून मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। 2 टेबलस्पून Pav bhaji masala डालेंगे। pav bhaji का मसाला मैंने घर बनाया है, इसकी इंग्रेडिएंट मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगी। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें अपनी फ्रेश सब्जियों को डालेंगे। सबसे पहले मटर डालेंगे, बीटरूट डालेंगे, आलू डालेंगे, फूल गोभी डालेंगे, कैरेट डालेंगे और लास्ट में कैप्सिकम डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से हम सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। सब्जियों में हमने अभी नमक नहीं डाला है। जब सब्ज़ी अच्छे से मिक्स हो जाएगी तब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून नमक को ऐड करेंगे और इसे अच्छे से वापस से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें 2 कप पानी को डालेंगे। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। ये देखिए, अब हम कुकर को बंद कर देंगे और इसे 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। अब हम इसे मथनी की सहायता से इसे अच्छे से मैश कर देंगे। देखिए, ये मैश हो गया है। अब हम इसमें एक मुट्ठी धनिया पत्ती डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये बहुत ही मज़ेदार भाजी बन के रेडी होती है। अब एक करछुल में हम तेल गरम करेंगे, उसमें एक टीस्पून Pav bhaji masala डालेंगे और कसूरी मेथी डाल के इसे तड़का लगा देंगे। ये रेडी हो गया हमारा भाजी बनके। अब हम भाजी के साथ खाने के लिए मसाला पाव तैयार करेंगे। सबसे पहले एक पैन में 2 टेबलस्पून Butter डालेंगे, चॉप किया हुआ प्याज डालेंगे, धनिया पत्ती डालेंगे, 1 टीस्पून Pav bhaji masala, नमक और मिर्च डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब एक एक पाव को हम लेके इस तरीके से इसे सेक लेंगे। ये पाव रेडीमेड हम मार्केट से मंगवाए हैं। ये देखिए, ये बहुत ही बढ़िया पाव बन के रेडी होता है। मसाला पाव बन के बिल्कुल रेडी है। चलिए अब भाजी के साथ हम इसे सर्व करेंगे। प्लेट में हम भाजी को निकालेंगे। इस तरीके से हम पाव को रखेंगे। अब चॉप किया हुआ अनियन, नींबू, हरी मिर्च और अचार हम रखे हैं। अब हम भाजी पे 1 टीस्पून Butter डालेंगे। देखिए हमारा भाजी देखने में कितना बढ़िया लग रहा है, खाने में भी ये काफ़ी स्वादिष्ट है। pav bhaji बन के बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल बाज़ार के जैसा pav bhaji अब घर बनाना हुआ आसान। आप भी बनाएं और इसे खाएं और मुझे ज़रूर जाते जाते बताते जाएं कि मेरी रेसिपी कैसी लगी।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन हिट करना ना भूलें ताकि मेरी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं फिर एक नई रेसिपी के साथ आपसे मिलने आऊँगी। Okay bye, take care friends.